आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
एवरीवन, हमें क्वेश्चन दिया हुआ है tan इनवर्स एक्स के सापेक्ष tan inverse of under root of one plus x square minus one divide by x का अवकलन गुणांक है। तो देखो, हमें इसके सापेक्ष अवकलन करना है, किसका अवकलन करना है? इसका अवकलन करना है। तो मैं मान लेता हूं कि y इक्वल टू हमारा है tan इनवर्स x, ठीक है, और मैं इसको z के बराबर मान लेता हूं जिसका हमें अवकलन करना है tan inverse of under root of one plus x square minus one divide by x. तो हमें बेसिकली अब यहां से किसका मान निकालना है, d z upon d y का, यानी z को y के सापेक्ष अवकलन करना है। तो देखो, सबसे पहले मैं इसको सॉल्व करता हूं tan इनवर्स वन अपॉन, तो इसमें मैं क्या करता हूं कि x को tan थीटा मान लेता हूं। तो जब x को tan थीटा मानूंगा तो हम जानते हैं चूंकि एक सर्वसमिका जो कि one plus tan square theta equal to sec square theta होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि जो one plus tan square theta होगा वो हमारा सेक स्क्वायर थीटा हो जाएगा, तो under root one plus tan square theta का मान कितना हो जाएगा, सेक थीटा हो जाएगा, क्योंकि बेसिकली तो यहां से हम कह सकते हैं कि under root one plus x square का मान कितना आ जाएगा, सेक थीटा आ जाएगा, ठीक है। तो अब देखो z equal to tan inverse, ठीक है, tan inverse sec theta minus one upon ये हमारा हो जाएगा tan थीटा, ये चीज हो गई, ठीक, ये चीज हो जाएगी। अब इसके बाद देखें तो अब हम सेक थीटा को क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन कॉस थीटा, ठीक है। तो tan inverse of one minus के cos theta upon cos theta आएगा, और टेन थीटा को हम लिख सकते हैं sine theta upon cos theta, तो ये हमारा साइन थीटा बन जाएगा, ये चीज हो गई। अब देखो हम वन माइनस कॉस थीटा को क्या लिख सकते हैं, तो चूंकि हम जानते हैं basically cos two theta equal to क्या होता है, वन माइनस के टू साइन स्क्वायर थीटा होता है, ठीक है। तो अगर मैं बेसिकली यहाँ पर हमारा टू थीटा की जगह थीटा है, तो वन माइनस कॉस थीटा की जगह क्या लिख सकता हूँ, two sine square theta by two लिख सकता हूँ। तो वन माइनस कॉस थीटा की जगह मैं यहाँ से लिख सकता हूँ two times into sine square of theta by two, ठीक है। अब ऐसे ही मैं साइन टू थीटा का भी एक फॉर्मूला जानता हूं जो कि इस प्रकार है कि sine two theta equal to हमारा होता है two times into sine theta into cos theta. तो यहाँ पर साइन थीटा की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, तो साइन थीटा की जगह लिख दूंगा two times into sine theta by two, क्योंकि टू थीटा की जगह थीटा है, तो two times into sine theta by two into cos of theta by two. तो ये मैं, ये हमें रिजल्ट मिला, ये रिजल्ट मिला। तो one minus cos theta upon sine theta का मान कितना आ जाएगा, तो देखो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, एक साइन थीटा बाई टू एक sine theta by two cancel हो जाएगा, तो हमें टेन थीटा बाई टू मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हमें टेन थीटा बाई टू मिल गया। तो z equal to tan inverse of, ये हमें मिल गया tan inverse of tan theta by two, तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा तो थीटा बाई टू मिल जाएगा। अब चूंकि हमने x को क्या माना था, टेन थीटा माना था, तो यहां से हम बोल सकते हैं कि जो थीटा का मान होगा बेसिकली वो क्या होगा, टेन इनवर्स एक्स होगा, ठीक है। तो z हमारा क्या आ गया, एक बटा दो टेन इनवर्स एक्स आ गया। अब चूंकि हमें d z upon d y निकालना था तो सबसे पहले मैं d z upon d x निकाल लेता हूं। तो देखो tan inverse x a tan inverse x हमारा एक स्टैंडर्ड फलन है, इसका हम अवकलन जानते हैं, चूंकि d y by d x of tan inverse x हमारा होता है one upon one plus x square, ठीक है ना। ये हमारा एक स्टैंडर्ड फंक्शन होता है, इसलिए इसका अवकलन हमेशा आ, हमें पता होता है। तो ये one upon one plus x square आ जाएगा। और बेसिकली डी वाई वाई हमारा क्या था, टेन इनवर्स एक्स था, तो d y by d x क्या हो जाएगा, one upon one plus x square. अब चूंकि हमें किसका मान निकालना था, हमें मान निकालना था d z upon d y का, तो मैं इन दोनों को डिवाइड कर देता हूं, तो यहां से हमें d z upon d y का मान मिल जाएगा, तो ये कट जाएंगे, तो ये equal to one by two मिल जाएगा। तो यही हमारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।